बॉलवुट फिल्म में अपने एक्शन और रुमेंस के लिए ही चलती हैं। ऐसे में बोल्डनेस का तड़का उन्हें रफतार देने का काम करता है। दर्शकों को एंटुटीन करने के लिए एक्ट्रेसिस को कई बोल्ड सीन्स भी देने होते हैं। बगर कई बार रुमेंटिक सीन्स शूट करने के दोरान उन पर आक्टर हावी हो जाते हैं। और कई बार इतनी परसनल हो जाते हैं कि वो सीन के मारी में भी भूल जाते हैं। आज हम आपको ऐसे ही सूपर स्टार्स के बारी में बताएंगे जो रुमेंटिक सीन शूट करते सम में बहग गए थे तो दोस्तों कौन से हैं वो सूपर स्टार जाने के लिए इस वीडियो को लाइक जरूर करें रंजीत और माधुरी दिक्षित माधुरी दिक्षित और रंजीत के बीच फिल्म प्रेम प्रतिग्या में एक सीन की शूटिंग के दौरान रंजीत ने सच में मा परदस्ती करना शुरू कर दिया था माधुरी इस खटना से पूरी तरह से डर गई थी और इसके बाद रंजीत को हमेशा उनसे दूर रहने के लिए कहा था दलिप ताहिल और जया प्रदा खबरों की माने तो अभिनेता दलीप ताहिल को जया प्रदा के साथ एक विल्म के लिए इंटिमेट सीन करना था पर जैसे ही ये सीन शूट होने लगा दलिप बेखाबू हो गए उन्होंने जया प्रदा को कस कर पकड़ लिया तब जया को तकलीफ होने लगी तब उन्होंने दलीप को जोरदार थवपर मार दिया इसके बाद उन्होंने दलीप से कहा कि ये रील नहीं, रियल लाइफ है ये जवानी है दिवानी में एक इंटिमीट सीन के दोरान रनबीर भी बेखाबू हो गए थे निरदेशक के कच करने के बाद भी रनबीर एवलिन की जांगों पर बार-बार हांथ रखते रहे विनोथ खन्ना और माधुरी दिक्षित फिल्म दयावान की शूटिंग के दोरान एक सीन में विनोथ खन्ना को माधुरी दिक्षित को किस करना था इस सीन को करते समय विनोथ खन्ना खुद पर कंट्रोल नहीं रख पाई और माधुरी के होटों को काटने लगे सिधार्त मलहोतरा और जैकलीन फर्नांदес सिधार्त मलहोतरा और जैकलीन फर्नादес को अ जेन्टल्मेन के लिए एक इंटमीर शूट करना था रपोर्ट्स की मुताबिक दोनों अभिनेताओं निरदेशक के कट के बाद भी लिप लॉक जारी रखाओ तो क्यूं दोस्तों इन फिल्मों में से आपने कौन सी फिल्म देखी है हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें अपनी दोस्तों के साथ शेर करें और अगर आप हमारी चैनल पर नए हैं तो जल्द से जल्द हमारी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि हमारी और भी इसी तरह की interesting videos आपको देखने को मिलती रहे सबसे पहले